पाट्यांशान नी पलकमपली शांट्रदेविगार रचेंचे आरू आज अपन बका शुरूरी बींदू दयाएन शाइतां का खाना उसके बारे में अपन जानकारी लेना है। आखिर ये शायतां का खाना क्या है बका शुरूरी। ये किस तरह से खिला रहा है। तो यह यहां पर शैतन का खाना का मतलब है, जो जहाज लेन दिन जो हो रहा है, उसके वास्ते जो लोग परेशान है, माबाप, लड़की के माबाप जो कटनम देने के लिए, यानि पाईसे वह देने के लिए, देन लेन देने के लिए, जो परेशान हो रहे हैं, वो परेशान के जाहिर करने के लिए वो परिशानियां बताने के लिए जो लेसन लिखे गए वो है बकाशरुणे विन्दु इस पुलकंपली शांत्र-देवी गारे रचींचे आरहां पुलकंपली शांतर-देवी लिखे पाट्या उद्देशं ये पाट का उद्देश क्या है वरकटना वरकटना दुराचारों जो लड़के को दे रहे हैं पैसा दे रहे हैं जहाज दे रहे हैं वो आज ये समाज में बहुत बड़ा प्राब्लों क्रेयेट हो गया है आड़ पिला को पेल्डी चेएड़ान तल्ली दंडलों पेदा भारांगा मारी पहिंदी जो लड़केयों की शादी करना लड़की के माबाप को बहुत बड़ा बोज होते वे आरा इटवन्टी दुरा चारा लान रूप मापड़ान की नेटी आड़ पिला ले नड़म बिगिन चाला निच्छे पड़ां ये पाट्या भागा उद्देशाम आज कल के ये जमाने में चलने वाले जो ये परेशानिया है जो माबाप परेशान हो रही जो जहिस के बारे में परेशानी है ये चीजों को अपन खतम करने के लिए रूप मापड़ान की खतम करने के लिए आज के जमाने में लड़किया ही पहले आगे बढ़ना है खतम ये lesson में अपने को बथाए गया ये ही ये पाठ का उद्देश है अब ये lesson के बारे में अपन चले गए तो इे पाठों कदाने प्रेक्रिया को चेंदिन अदी ये जो lesson है ये कहानी के वैसा जा रहा है ये ये और छोड़े बच्चाओं को कहानी बोलते रहते है एक जने कहानी सुनाते रहते हैं तो दूसरे जने सुनते रहते हैं यानि आपस में बैटके एक जने बोलना एक जने सुनना ऐसा चलता यह पाटम पॉलकमपली शांत देवी रासिना मरनम अंचुना मंदहासं अने कदला संपूठी लोनी दी ये लेसन पुलकमपली शांता देवी जो लिखे किताब वो किताब का नाम है मरना मंचुना मंदाहासं मरना यानि मौत के खरीब मौत के खरीब ये मंदाहासं मसकरापन वालकि ये कहानी की किताब है वो कहानी की किताब में से ये लेसन अपने को लिया गया यानि मरना मंचुना मदहासां यानि मरने से मरने के खरीब खरीब ये उसके मजाख उड़ाना यानि लड़की वाले जैसा लड़कों को पैसे देने के लिए यानि तो उसके बारे में शादियां तूटना यानि तो कुछ परेशानियां होना यानि तो उन लोंके टाचर करना ऐसे किस तरीखे से होते रहता हैं, तो यहां पर अपने को बताया जा रहा हूँ, रचे इत्री पर्चेयां, यह जो रचे इत्री लेखी का है, उसके बारे में अपन डिस्कॉस करने है, पुलकमपली शांत देवी वनपर्ति जिल्ला, वनपर्ति लो 1942, पंदमीद अंदल अपनंगान में वनपर्ति, एक डिस्टीक है, वो वनपर्ति डिस्टीक या वनपर्ति गवमेही, उननो 1942 में पैदा अभिया, आमें 25 कदलु, अर्वरेंड नवललु रचे इन्छीन चीन्दु, उननो 75 कहानिया और 62, पच्छेतर कहानिया और बहसेट, नवल, नवल्स इनो ळिखे, तेल्गु विश्व दिय 늘न नोंडी उत्तम रचे इत्री पुरस्कारम, अभिनननन समस्ता नोंडी माधीरडी सुलोचरन स्मारक पुरस्कारम, वनपर्ति गवरुवालनु पोंदिन्युक्तु, तेल्गु इन्वर्सिटिसे उत्तम रचेइतर पुरस्कारम, भेष मुल गई एक अवार्ड मिला ये दो अवार्ड खिताबें इनको बहुत इंपोर्टेंट थे स्त्री चैतन्या स्रवंति याने पेरू तो समस्तन स्तापिन चाहिए महिला अभी दें कोसां आनेका कारेक्रमालों चेपटिन दें इनक्या है ये एक सोसेटी बनाए उसका नाम है स्री चैतन्या स्रवंति याने लेडिस में एंक्रेज करना लेडिस को एंक्रेज करना लड़कें को एंक्रेज करना वह नाम से एक सोसेटी बनाके महिला अब्यूद एंकोसम याने औरतों की अच्छाई के लिए उनलों को किस तरीखे से डवलप करना क्या है तो यहां पे उसके बारे में अनेके कारिकरमान चेपटिन दी कई खिसम के पोग्रामस हो यह बना के करके लेडिस को एंकरेज करते हुए आते गए अपन बकास्रीड विंद लेसन में अपजेंगे लेकिन इसमें क्या है लड़की के पेरेंट्स माबाप लड़की के शादी करने के लिए कितना परेशान रहते है और यह दहेश प्रजा जो चल रहा उसके बारे में उन लोग क्या-क्या पापड बेलना पड़ता है इसके बारे में यहां पर पूरे जानकरी दिये गया यहां पर यह कहानी के वैसा एक जेने बोलते रहते हैं एक जेने सुनते रहते हैं यहने स्कूल में बच्छाँ को टीचेस कहानियां सुनाई तो एक कहानी के ऐसा ये चलते वे आ रहा है तो अपन देखने है लीला को ये रोज मोजटी सारी पेली चूपुलू यहां पे लड़की का नाम है लीला ये लीला को पहली बार शादी में देखने के लिए आए वक्क मद्यतर रहती हमाई पेली चू फ्यामली में लड़की को देखने के लिए जो इंतेजा मार रहते वही तरीखे से यहां पे इंतेजा चल रहा है था पिल्ला नो सलिया परिक्षा चेस्तु नटलूगा निर्भयंगा कडलू पतिकायल चेसकों चूसेडू वरूडू लड़की को जो लड़का है दूला इस तरीखे से देख रहा है कि उसमें क्या कमिया है यह निकालने की कोशिश में था पिल्ला वोरगा इना स्प्रश्टम गाने चूसें दी लड़की पहली बारी उसे देख रही लेकिन फिर भी उन्हों उसे अजमाते गई इंतलों की वेलम्मा लीला तंडरी नारायना चेप्य लड़की को अंदर भेज दिया अब इसके बाद जो बीज में जो शादी के बारे में लेके आया था जो मिडिल मैन उन्हों वो रहा था अब देनलेन के बारे में आपन बातचीत कर लेंगे क्या पिल्ला नच्छिन तरवाता का था तो इसका रिपले क्या आया पहले बच्ची तो पसंद आना है न चेपो या सुदाकर पिल्ला नच्छिन दा जो दूले का नाम है सुदाकर पूछ रहें चेपो या सुदाकर बोलो सुदाकर पिल्ला नच्छिन दा लड़की पसंद आई क्या आ संत्रुप्ती तो थल डाड़ीं चाड़ू कौंचे आप पढ़लो ये तुले कपोते बागुंडे दें दी आयना परोले दन कौंडी नाम नच्छिन दी आ ठीक है लड दरा खुशी से जाहर करां लेकिन फिर इसके लड़की के बारे में थोड़ा बहुत कामेंट्स करते हुए लड़की के दानता जरा उंचे है वो उंचे नई रहते दे तो बहुत अच्छा रहता था फिर भी परवानी नागन अच्छिन दी फिर भी में को पसंद आई पक्क आनता निर्माटम गा यह मनदान गई ना तना हकों नट गई तना पन्डमी दा कामेंट्स चेड़ा न चले दुए जो दुलहा है लड़का उन्हों लड़की के बारे में उसके बारे में कुछ भी याने उनके दांत के बारे में या उनके फेस के बारे में कुछ भी मंड़ी पहिंदी एक दम बच्ची को जरा बच्ची होसे में आ गई यह मा अब्बाई नच्याड़ा अनि तनने अडगरें श्रीफ लड़के को पूछ रहें लड़की पसंद आई या नहीं आई लड़की की कामेंट्स उनो कर सक रहें लेकिन कोई भी आके मेरसे नहीं मैं तो यही कहती थी कि उसके आँखा इतने बड़े बड़े क्यों है फिर भी परवानी में भी पसंद आया नालकर मैं भी उसको जवाब दे जाए थी पैदला वेवहार हों चाला निर्मोहमाटंगा कच्चितंगा नडशिंदी जो बड़ों के बाच्ची जो चल रहे थी वो दोनों के सबके बाच्चीत बीच में बराबरी से चलते हुए आये वरनी रेटू पादी वेलुगा तेल इंदी आखिर कर दूले को दस हजार दहज में देने के लिए बाच्चीत चल रहे थी इंका आड़पिलला लांचनालू अभी वी और लड़के के जो भाहिना रह आए ता हिंदूस में तो इन लोग क्या करते हैं लड़के के शादी लड़के के जितने भी भाहिना है वह भाहिनों को भी लड़कियां वाले कुछ ना को उनलों को बनाने कर रहे था तो उसके बीच में भी यांपे बाच्चीत चल रहे थी नारायना रव मुखं कॉंचम लांटी लांचना लाइते तनवाला आउतुन दनुकुन नाडू इनो सोंच लिये थे कि एक पांच हजार नगद और एक अंगोटी और एक घडी ये हुए तो मेरे हिसाब से मराबर होया ता था वालके इनो सोंच लिये थे आँ माट तेलची चेपते इसम्मन्नम इपड़े बेड़सी कोड़तुन देमो नना जंकुतो अगर से मैं स्रिफ्प माच हजार दूंगा घडी दूंगा और केगी येक अंगोटी दूंगा ये बाद अभी मैं दूले के सामने या दूले के पेरेंस के सामने मैं सुना दू इत्वार के दिन मैं वहाँ पे आऊंगा जब अपन सब बातचीत करेंगे पेल्ली चूपला कारेकरम मुगी सिंदी जो लड़की को देखने के असते आये जो खिलाना पिलाना जो पोग्राम रहता वो पोग्राम यहां पे खतम हो गया उसका सेकेंड पाट में गए तो उसक लीला से पूछरी तुम क्या बात कर रहां वरकटनम पदिवेलु कादु कटनम पेरुतो अतड़ु वका पैसा तीसकोना नेन अतड़िनी चेसकोनू लीला कच्चिताउंगा चेप्पिन्दी जो दहे दस हजार उना पूछरां दस हजार नाई अगरसे एक पैसा भी उना ल अगरसे जहेज नहीं दिया तो उन्हों शादी तेरे क्यों कर लेंगा तो यह खुबसरत परी है क्या या मिनिश्टर की लड़की है या कौन है तो तेरे बिना जहेज के शादी कर लेने के लिए हैं कि उन्हों जरा घुस्से में बेटी से बात कर रहे थे हैं उनके मदर कि जैश को को पोते सरे नहीं कर लिए तो नहीं कर लिए शादी क्या कर ने कह Wales पेट हो डिए को माच और में रहे बेटी उन्हों आपके जानके पर बैठा तो है लेकिन उन्हों जानके पर बैठा तो कुछ नहीं है माई बैठा तो आपको परेशानी हो रही क्या इसका रिप्ले में लीला जवाब दे रही थी वाड़ी की नहीं को पोली के मिटी वाड़ू मगाड़ू लड़के में और लड़की म में फराख है नहीं क्या उन्हों लड़का है उससे तो कंप्यार क्यों कर रही है ये इनकुच अच्छी न वे ये बद्खी न वे ये अनट का मगाड पेली चैस को न सरे चैस को पही न सरे एक एक्जाम्पूल दे रही हुनों के हाथी मरा या नहीं मरा तो भी बराबर है वाईसेच लड़का शादी करलो या मत करलो दोरमी एकी है लेकिन वो हमारे उपर बोज नहीं बनता मन जातिनी मनमें किंचपपछ़ कोणें यंदू काम मा मगाडी अंड आड दान की अन्ता अवसरमो आड दानी की तोडू मगाडी की अन्ते अवसरम मना जाती कि मनं किंच्र पच्छ कोड़ें एंदु कम्मा अपनी जो अवरत जात है उसको अपनी च बदनाम कर ले रहीं चियों वैसा मगाडी अंडा आड़ादानी के अंता अवस्रम हो जो एक मरदाद मी अवरत को कितना जरूरी है वैसा ही आड़ादानी तोड़ू मगाडी कोड़ा अंते अवस्रम हो जो पुराने जमाने में लेडिस जो नईकमा रहीं थे जब भी मरदुवे की इज़त ज्यादा रहती थी लेकिन अब वो सब नहीं है अब अवरत भी कमाने के लिए चले जारी अतड़ी पपुले मोड़को अब उसका काम कुछ नई चलता बागुंदामा वादम संपादने समानत्वं तीसको अस्तुंदा नुव कटनम इची अतनी पेल्ली चेसको पोते अतड़ी पेल्ली कादना मदेवर्ती चपने चेप्याडू बागुंदामा वादम तुमारी जो बहस है वो बहुत अच्छी ए संपादने समानत्वं तीसको अस्तुंदा जो कमाई है वो दोनों में अगरसे तो जहाज नहीं देखें चाणाटकु पिल्चको कि रंडेकरालर पॉलमं रासे पट्ण होगी में यल्लुक राटाटसराना कि वेंटबंडड़ hypothंud मश्कला आंज में काकार। मी नानगार में चाटन पिलिचको नी आपके डेड़ी को बाजुक बुला लेके जाके जो सिरिपुरन से आये थे उन लोग 12,000 नगर और दो एकर जमिन लिखे देखे और शहर में घर भी दिलाव वोल के पिछे पड़े थे तुन्दर का संबंधानी निचेन चेशको पोते चेई दाटी पोतुन दाटा इन तम अंचे संबंधान चेश जर्चकोड़ं मी नानगा इस्टन लेदू अंदू के आप अलेलो आरेंड़े कराला भेरं पेटड़ानी की वेल्याडू इसलिए आपके पिता जी ये जो निजबत आईवी है उसे छोड़ना नहीं चाहा रहे हैं जहां पर दो एकर जमीन है उसे बेचके आने के लिए चले गए मिमननी सर्वनाशनों चेस है इपेड़ी नीन चेस कोनू ननी यकवगा बलोन तम पेड़ते नाख्शवों में चूसता रहू लीला विसुरगा गदलो की वेली पोईंदू मिमननी सर्वनाशनों आपको पूर बरबादी करने वाली ये शादी मुझे नहीं होना याने ये जितने भी प्रापरटिस वो बेचके करके आप गरीबी में आ के मेरी शादी करना चाह रहें तो ऐसे शादी मुझे नहीं होना ल् volunteers होगा बलवन तम बेड़ते हैं ना शव में चूसता रो, मेरे को अगर से जबर्दस्ती करें, तो श्रिफ मेरी मौता ही यहां पर आप देख सकते हैं, लीला विशुरुगा गजलो के वेली पोहिंगी